Viksit Bharat Sampark, ये जो मैसेज है ये इंटरनेट पर भाई भयंकर तरीके से वायरल हो चुका है, और वो इसलिए क्योंकि इंडिया में रहने वाले जितने भी लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं उन सभी के व्हाट्सएप अकाउंट पर इस मैसेज को भेजा गया है। और मैं बिल्कुल श्योर हूं कि लगभग सभी व्हाट्सएप यूजर को यह मैसेज मिला होगा, आपको भी मिला होगा, क्योंकि मैं खुद तीन व्हाट्सएप अकाउंट यूज करता हूं, जिसमें से एक नंबर तो बिल्कुल प्राइवेट है, उस नंबर को मैंने कहीं पर भी रजिस्टर नहीं किया, ना ही किसी गवर्नमेंट स्कीम में दिया, कहीं पर भी नहीं दिया, बट उस नंबर के व्हाट्सएप पर भी Viksit Bharat Sampark के नाम से मैसेज आया है। इसका मतलब बिल्कुल क्लियर है कि Viksit Bharat Sampark का ये जो मैसेज है ये ऑलमोस्ट लगभग सभी व्हाट्सएप यूजर को मिलेगा, सभी लोगों को मिलेगा, चाहे आपने गवर्नमेंट की कोई स्कीम ली है या नहीं ली, बस आप व्हाट्सएप यूज कर देना, आपको ये मैसेज आएगा। अब इस मैसेज के आने के बाद तीन सवाल सबसे बड़े खड़े होते हैं। सबसे पहला तो क्या ये मैसेज जो आ रहा है ये स्कैम तो नहीं, कोई फ्रॉड तो नहीं, या फिर कोई प्रॉब्लम तो नहीं क्रिएट करेगा, क्या ये रियल में गवर्नमेंट की तरफ से आया हुआ मैसेज है? दूसरा सवाल कि भाई ये जो मैसेज है ये कहना क्या चाह रहा है, और तीसरा कि हमको इस मैसेज का करना क्या होगा, मतलब इस मैसेज के बाद क्या करना है। तो इन तीनों चीजों को क्लियर कर देते हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो Viksit Bharat Sampark के बाद एक ग्रीन कलर का टिक लगा हुआ है, तो यहां पर एक बात क्लियर हो जाती है कि Viksit Bharat Sampark ये जो अकाउंट है ये वेरीफाई अकाउंट है, यानी कि व्हाट्सएप की तरफ से इसे वेरीफाई किया गया है। और व्हाट्सएप तभी किसी अकाउंट को वेरीफाई करता है जब वो अकाउंट बिल्कुल रियल और जेन्युइन होता है, क्योंकि व्हाट्सएप वेरिफिकेशन करने के लिए आपको अपने रियल डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं। तो यहां पर गवर्नमेंट ने अपने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, जो भी उसके डॉक्यूमेंट्स लगते होंगे वो डॉक्यूमेंट्स देने के बाद ही इस अकाउंट को वेरीफाई किया गया है, यानी कि व्हाट्सएप की तरफ से ये अकाउंट बिल्कुल रियल है। फिर भी ज्यादा जानकारी के लिए आपको यहां पर प्रोफाइल पर गूगल मैप्स की लोकेशन और गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक भी जो है वो मिल जाएगी, यानी कि ऑलमोस्ट ये अकाउंट रियल है, सच में ये गवर्नमेंट की तरफ से ही आपको मैसेज आया है। अब बात करते हैं कि मैसेज कहना क्या चाह रहा है। तो देखिए मैसेज को दो भाषाओं में लिखा हुआ है, पहला है हिंदी और दूसरा है अंग्रेजी। मैं आपको हिंदी में पढ़ के सुना देता हूं। जैसे कि लिखा हुआ है यहां पर, नमस्ते, यह पत्र प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व वाली भारत सरकार द्वारा भेजा गया है। विगत 10 वर्षों में सरकार की विभिन्न योजनाओं और नीतियों से सभी 140 करोड़ भारतीयों को लाभ मिला है और भविष्य में भी मिलता रहेगा। इसमें आपकी भागीदारी महत्वपूर्ण है क्योंकि हम एक परिवार के रूप में एक साथ मिलकर Viksit Bharat के लक्ष्य को पूरा करने की दिशा में काम कर रहे हैं। आपसे अनुरोध है कि Viksit Bharat के सपने को पूरा करने के लिए अपनी प्रतिक्रिया और सुझाव अवश्य साझा करें। आसान शब्दों में कहें तो भारत सरकार ने 10 सालों में जितने भी काम किए उनको लेकर आपसे सुझाव मांग रहे, फीडबैक मांग रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, एक फीडबैक का मैसेज है। अब करना क्या है, यानी कि तीसरा सवाल, फीडबैक देना है आपको।
अब आपको जो भी सही लग रहा है कि भाई सरकार ने क्या अच्छा करा है या फिर नहीं करा है, जो भी आपका सुझाव है, जो भी आपका फीडबैक है, आपको आजादी अपना फीडबैक देने की, तो आपका जो भी फीडबैक है वो आप अपना फीडबैक दे सकते हैं। और हाँ, आप क्या फीडबैक देंगे वो फीडबैक आप चाहे तो हमारे कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं, ताकि लोगों को भी पता चले कि आपका सरकार को लेकर क्या फीडबैक है। तो बिंदास आप अपना फीडबैक यहां पर दे सकते हैं। सिंपल है, आपको बस मैसेज करना है और सेंड करना है। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी फैमिली मेंबर को, अपने सभी फ्रेंड को, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी लोगों को Viksit Bharat Sampark के नाम से मैसेज आ चुका होगा और वो कंफ्यूज हो रहे होंगे। तो वीडियो को जम के शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आगे भी देखने के लिए सिंपल है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको डेली नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय।